Bihar sachivalay Sahayak in hand salary आपको कितनी मिलेगी? पहले तो Basic pay Basic pay हम लोग देख लेते हैं। Basic pay आपकी जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ है, Basic pay चौवालीस हज़ार नौ सौ है। और आपकी जो DA है, DA, HRA, TA, ये सब आपके बेसिक अलाउंसेस पर ही मिलते हैं। और ये जो जॉब है ग्रेड पे छियालीस सौ वाली जॉब है। इसके बाद HRA जो मिल रहा है यहाँ पे देख सकते हैं, HRA यहाँ पे बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपया है। और ये DA यहाँ पे पंद्रह हज़ार दो सौ छियासठ रुपये है। TA यहाँ पे छत्तीस सौ रुपया है। इसके बाद DA ऑन TA भी यहाँ पे एक बारह सौ चौबीस रुपया। ग्रॉस अर्निंग यहाँ पे आपकी सतहत्तर हज़ार एक सौ तेरह रुपये। और डिडक्शन इसमें से पेंशन के लिए आपको डिडक्शन दस परसेंट से कर दिया जाता है। यहाँ पे पैंतालीस सौ अठा सतासी अठासी रुपये यहाँ पे कर दिया जाता है। नेट जो सैलरी आपको मिलेगी वो यहाँ पे तिहत्तर हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये मिलेगी। अब यहाँ पे हम मेन मेन जो है उसकी बात करेंगे कि आपकी Basic pay जितनी है, मान लीजिए कि छियालीस हज़ार नौ सौ आपकी, सॉरी चौवालीस हज़ार नौ सौ आपकी Basic pay है, चौवालीस हज़ार नौ सौ, तो इस पर आपका DA DA अभी 2022 के हिसाब से DA जो दिया जा रहा है वो यहाँ पे चौंतीस परसेंट दिया जा रहा है। और ये 2024 के चौबीस में ये बढ़ जाएगा। ये कितने से बढ़ जाएगा? ये साठ परसेंट DA कर हो जाएगा। आपका सैलरी सोचिए मत, ये लाख पार कर जाएगी। तो ये साठ परसेंट आपका DA बढ़ जाएगा। DA किस पे मिलता है आपको? Basic pay पे DA मिलता है। इसके बाद HRA, house rent allowances जो होता है आपको, जैसे पटना में आपको जॉब मिलेगा तो वहाँ पे आप घर लेंगे, इसके लिए आपको सरकार पैसा देगी, तो इसी को बोलते हैं HRA. तो HRA यहाँ पे सोलह परसेंट, अभी तो सोलह परसेंट मिल रहा है, दो हज़ार चौबीस के हिसाब से चौबीस परसेंट ये हो जाएगा। तो अभी सरकार जो दे रही है आपको H R A, H R A अभी सरकार आपको सात हज़ार एक सौ चौरासी रुपये दे रही है HRA, ठीक है। तो ये आपको बढ़ जाएगा। लेकिन अभी जो सचिवालय सहायक को मिल रहा है वो यहाँ पे बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये आपको HRA दिया जा रहा है सरकार द्वारा, तो कुछ बढ़ा दिया गया है इसका मतलब। अब इसके बाद TA जो है, TA यहाँ पे छत्तीस सौ TA दिया जा रहा है, तो ये भी 2024 के हिसाब से बढ़ करके चार हज़ार हो जाएगा। Medical फैसिलिटी एक हज़ार यहाँ पे इसमें दिए जाते हैं। और इसके बाद national pension scheme, sorry national जो new pen sorry new pension जो है आपको स्कीम जो जोड़ा गया है, इसमें दस परसेंट आपकी माइनस कर दी जाएगी, यानी कि यहाँ पे चार पैंतालीस सौ से लेकर पाँच हज़ार तक रुपये माइनस हो जाते हैं इसमें। तो जो आपकी सैलरी मिलेगी उसमें से माइनस कर दिया जाएगा आपके पेंशन के लिए। जब पेंशन मिलेगी तो चौदह परसेंट कर करके मिलती है। तो मान लीजिए कि पाँच हज़ार माइनस किया गया है तो और इसमें समथिंग बढ़ा दीजिए, आप करीबन यहाँ पे जो भी बढ़ेगा चार परसेंट में वो बढ़ा के इसमें सरकार आपको देगी पेंशन। तो टोटल आपकी जो सैलरी मिलेगी वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि तिहत्तर हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये टोटल सैलरी आपको मिलेगी, ठीक है। क्योंकि अभी जो इसमें मैं दिखा रहा हूँ ये 2022 का है, ठीक है ना, 2022 के हिसाब से ये मिल रहा है और 2024 के हिसाब से जो अभी वैकेंसी आई है, अब आप इसके एग्ज़ाम देंगे, इसके सिलेक्शन 2024 तक जाके पूरे किए जाएंगे, तो उसमें ये सब सभी चीज़ें बढ़ जाएंगी, ठीक है। आपको Basic pay तो वही रहेगा, चौवालीस हज़ार नौ सौ ही बे-, Basic pay रहेगा और ग्रेड पे भी वही रहेगा। HRA बढ़ जाता है, ठीक है, HRA साठ परसेंट आपको यहाँ पे HRA अभी तो फ़िलहाल आपका जो HRA दिया जा रहा है वो सोलह परसेंट दिया रहा है, ये चौबीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है ना। और ये आपको DA बढ़ जाएगा साठ परसेंट, तो इस तरीके से बढ़ जाएगा सभी चीज़ें। बढ़ने के बाद आप देख सकते हैं कि आपकी सैलरी जो होगी वो यहाँ पे बढ़ी हुई दिखेगी। करीबन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नब्बे हज़ार के हिसाब से बढ़ जाएगी, नब्बे हज़ार तक बढ़ जाएगी। अभी इसमें जो आपकी सैलरी टोटल जो सैलरी है, जैसे मिनिमम सैलरी तो आपकी इतनी है, लेकिन मैक्सिमम सैलरी इसमें एक लाख बयालीस हज़ार मैक्सिमम सैलरी है, ठीक है ना। तो एक लाख बयालीस हज़ार तक आपके ये इंक्रीमेंट होते रहेंगे, ठीक है। तो आपको एक लाख बयालीस हज़ार तो ये बेसिक में आ जाएगा, लेकिन जब आपके टोटल काउंट किया जाएगा तो ये करीबन यहाँ पे एक लाख अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार तक आपके सैलरी पहुँच जाते हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये सैलरी बहुत ही अच्छी है। तो यदि सचिवालय सहायक का आपने फॉर्म भरा है तो अच्छे से तैयारी करें ताकि आप निकाल सकें। अभी दस दिन बचा है और एक और मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा कि कितने लोगों ने अप्लाई किया है, कैसे तैयारी करनी चाहिए, ये सब सभी चीज़, क्योंकि अभी दस दिन मात्र बचा है और ज़्यादातर कैंडिडेट का ही यहाँ पे तैयारी, लोग सोचते हैं कि क्या करना है, चलो जाएंगे टिक मार देंगे हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। कट ऑफ तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको कि 85% यदि आप करके आएंगे तब समझ लीजिए कि आप ये पीटी वाला क्वालिफाई करेंगे। इसके बाद मेंस जो होगा वो भी ऑब्जेक्टिव ही होता है, तो उसमें आपको कम से कम यहाँ पे नब्बे परसेंट करना पड़ेगा, तब जाके आप क्वालिफाई करेंगे। इसमें आपकी सिलेक्शन होगी पूरी, नब्बे परसेंट करके आएंगे तब।